मैं एक बात कहना चाहता हूं, सदन के पटल पे खड़े होकर आप झूठ बोलेंगे। नंबर वन, उन्होंने कहा एमएसपी नहीं दी जा रही है। कृषि मंत्री ने तुरंत खड़े होकर कहा कि एमएसपी ढाई गुना बढ़ी और अभी लेटेस्ट एमएसपी नहीं दी जा रही जैसा वक्तव्य आप सदन के पटल पे खड़े होकर कैसे बोल सकते? दूसरा, उन्होंने कहा अग्निवीर को कोई मुआवजा नहीं मिला। रक्षा मंत्री जी ने खड़े होकर कहा कि एक करोड़ मुआवजा मिला। उसके बाद उन्होंने फिर वो ट्वीट किया, सेना का क्लैरिफिकेशन आ गया। तीसरा, उन्होंने जो बहुत बड़ा झूठ बोला जिस पर मैं कहना चाहूंगा, भगवानों की फोटो दिखाई। ये बताइए, वो शंकर जी की फोटो दिखा रहे क्या मैं बहुत बड़ा शिव भक्त हूं? मैं सारे दर्शकों से कहता हूं जाके चेक करिए, Rahul Gandhi जी ने ईश्वर की शपथ ली थी क्या? न। अंग्रेजी में उन्होंने कहा आई सॉलेमली अफर्म, सत्यनिष्ठा की शपथ ली, ईश्वर की शपथ नहीं ली और ईश्वर भक्त हो गए। यह आपका स्वतंत्रता है, आप मत लो ईश्वर की शपथ। मगर जब ईश्वर की शपथ नहीं ली, और 2014 में ईश्वर की शपथ ली थी और हिंदी में ली थी, 2024 में सॉलमली अफर्म हो गया और सदन के पटल पे आके भगवान की फोटो दिखाने लगे। यह है बदलता किरदार, यह है बदलता किरदार।
ठीक है, ठीक है, ओके,
और इतना ही नहीं, मैं तो यह भी कहना चाहूंगा, उन्होंने बाकी तो छोड़िए, उन्होंने इस्लाम में अभय मुद्रा बता दी। भाई इस्लाम में तो कोई चित्र नहीं होता। मुझे कोई उलेमाओ ग्राम बताए कि वो उनको इल्म हुआ या फजल हुआ या इहलाम हुआ, और अभी तक किसी मुस्लिम ने कुछ बोला नहीं कि साहब वो अभय मुद्रा कैसे दिखा दी गई।
ठीक है, ये ओके। मेरे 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 साथ तस्लीम रहमानी भी हैं, उनसे भी मैं इस पर राय ले लूंगा। लेकिन देखिए, सुधांशु जी ने बोला कि दो दो आ, मतलब दो बॉडीगार्ड, यानी congress का जो नंबर है वो दो बॉडीगार्ड का है, तो एक आप बॉडीगार्ड हैं आरजेडी के, एक समाजवादी पार्टी तो बड़ी बॉडी हो गई है 37 सीट्स के साथ, तो वो भी बॉडीगार्ड है, वो भी। लेकिन वो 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 जी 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 लेकिन लेकिन प्रश्न ये है कि राजकुमार भाटी प्रधानमंत्री ने बोला कि ये हिंदू को हिंसक बोलना ये एक बड़े प्रयोग की तैयारी है और सदन के अंदर बोला, क्या कहना चाहते हैं आप?
ये भी पूछ लीजिए।
नहीं, पहली बात तो ये कि भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता इसमें माहिर हैं कि जो उनकी तरफ तीर छोड़े जाते हैं उनकी दिशा बदलने में माहिर हैं। कोई राजनीतिक व्यक्ति इतना नासमझ नहीं हो सकता कि देश की 80% आबादी को अपमानित करके वो राजनीति करने की सोच है। इतना नासमझ कोई नहीं हो सकता। इस देश में 80% हिंदू हैं और अन्य समुदाय भी जो हैं वो भी अपने आप को हिंदू समुदाय के साथ जोड़ के देखते हैं, जिसमें हमारे सिख भाई भी हैं, जैन भाई भी हैं, काफ़ी संख्या मुस्लिम समाज की भी है जो मानते हैं कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, उनका भी हिंदू धर्म के साथ भाईचारा है, वो भी उन्हें शत्रु नहीं मानते। तो कौन राजनीतिक व्यक्ति होगा जो इस तरह की बात, वो स्पष्ट तौर पर कह रहे थे, वो स्पष्ट तौर पर कह रहे थे कि ये बात जो हिंदू की करते हैं, ये जो हिंदू का अपने आप को कहते हैं, ये हिंदुओं को हिंसक बना रहे हैं।
पॉइंट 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 है आपकी बात में। इशारों को समझ रहा हूं मैं पूरी तरह से।
ये
मैं डॉक्टर सुधा, आपका जो इशारा था मैं उन्हीं के पास, सुधांशु त्रिवेदी, इतना ना समझ तो कोई भी नहीं होगा। राजकुमार भाटी ने सही बोली कि
नहीं, एक, एक बात और जोड़ दूं मैं अगर आप कहें
जोड़
80% बोलिए
तो।
लीजिए, जोड़िए जोड़िए।
बोलिए आप कंप्लीट कर लीजिए सर।
दूसरी बात ये भी बहुत जरूरी है कहना कि हिंदू हिंदू का नारा देके ये हिंदू के नाम पर मुसलमान से हिंदू को डरा के वोट हासिल करते हैं, लेकिन हिंदुओं का ही हकों की हकमारी करते हैं, हिंदुओं के अधिकारों का हनन करते हैं।
जी,
जो बात हम कई साल से कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में, आप बार बार टोकते हैं हमें कि BJP की सरकार ओबीसी और दलित समुदायों की नौकरियों में आने से रोक रही है, उनके हक मार रही है।
ठीक है।
वो भी इनकी मंत्री कह रही हैं, केंद्रीय मंत्री जो मोदी जी की सरकार में है, अनुप्रिया पटेल पत्र लिख के कह रही हैं कि यूपी में ओबीसी को भर्ती होने से रोका जा रहा है।
अनुप्रिया पटेल, बिल्कुल बिल्कुल आपने उन्होंने चिट्ठी लिखी बाकायदा बाकायदा चिट्ठी लिखी, सही ये ये बात उन्होंने उन्होंने आप उन्होंने प्रश्न खड़ा करा, उन्होंने प्रश्न खड़ा करा और शासन जवाब देगा। सुधांशु त्रिवेदी, इतना ना समझ तो कोई नहीं होगा।
इन्होंने बहुत सही बात, कोई ना समझ नहीं है, वो बहुत समझदार हैं, उनको पता है बीस फीसदी तो पक्का वाला वोट है और ये अस्सी फीसदी में तो खूब टुकड़े टुकड़े करने हैं।
हाँ।
अभी बोले ना, अगड़ा पिछड़ा, दलित सवर्ण, तमिल हिंदी, उत्तर दक्षिण, खूब बीस फीसदी अपना है, अस्सी में टुकड़े करना है। ना समझ नहीं है, क्योंकि हिंदू समाज में एक भी जाति ऐसी नहीं जो बीस परसेंट हो, इसलिए उनको अच्छी तरीके से पता है, इसलिए वो बहुत समझदारी के साथ चल रहे हैं। और इसलिए जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा ये प्रयोग है, मैं प्रयोग बता रहा हूं। इनके कर्नाटक के कार्यकारी अध्यक्ष रहे जो वर्तमान में पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हैं सतीश जारकीहोली, उन्होंने शब्द बोला था हिंदू शब्द गंदा है। इनके यात्रा में जो भारत जोड़ो यात्रा थी, तमिलनाडु में एक ऐसे पादरी शामिल हुए थे जिनका नाम है जॉर्ज पुनैया, जिन्होंने कहा है कि मैं जूते इसलिए पहनता हूं कि भारत की धरती को पवित्र मानता हूं। इनकी आ, सबसे बड़ी दक्षिण भारत की गठबंधन सहयोगी ने क्या कॉन्फ्रेंस की, इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, यानी हिंदू धर्म का समूल नाश।
डीएमके।
फर्रुखाबाद में इनकी कैंडिडेट ने क्या कहा, वोट जिहाद। और इंटरनेशनल लेवल पे कॉन्फ्रेंस हो चुकी है दो साल पहले, डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व। तो ये संयोग नहीं है, ये विधिवत प्रयोग है।
लेकिन ऐसे में कुछ पॉइंट्स निकाल के आऊंगा। नहीं नहीं, एक सुधांशु त्रिवेदी, एक आपके, मैं उस लोकसभा सांसद का नाम भूल रहा हूं, लेकिन उन्होंने अपनी शपथ के बाद बाकायदा हिंदू राष्ट्र का उद्घोष कर दिया। उन्होंने जय हिंदू राष्ट्र बोला, मतलब जब शपथ के बाद एक नारा लगाते तो उसने जय हिंदू राष्ट्र बोला। तो आ, कुछ विडंबना इनके यहां भी हो सकती है, लेकिन गलती तो सबके यहां हो सकती है। छोटी सी बरेली के सांसद है, मुझे ध्यान में आ गया, बरेली के सांसद है जी, बरेली के सांसद, यस
नहीं, आपने कहा वो, वो बरेली के सांसद छत्रपाल सिंह गंगवार थे, परंतु हाँ बरेली के सांसद छत्रपाल सिंह गंगवार थे, मगर मैं तो यहां यह कहना चाहूंगा हिंदू शब्द यहां का है, राष्ट्र शब्द यहां का, मगर जय फिलिस्तीन भाई बाहर के देश पे जय फिलिस्तीन। और मैं जय फिलिस्तीन भी ऐसे नहीं बोला, सुनिए, ओवैसी ने हवा में नहीं बोला। congress पार्टी ने सीडब्ल्यूसी में इजराइल हमास की लड़ाई में फिलिस्तीन के पक्ष में प्रस्ताव पारित किया।
ठीक है, आपने you made your point. जी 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 जी,
नहीं, दूसरी बात सुनिए, sonia gandhi ने आर्टिकल्स लिखे फिलिस्तीन के पक्ष में इजराइल हमास के संदर्भ में। प्रियंका गांधी का ट्वीट है, अगर अंतर्राष्ट्रीय विचारों पे है तो क्या चीन ताइवान के ऊपर कोई आर्टिकल आपने देखा है? कोई सीडब्ल्यूसी का प्रस्ताव देखा है?
मैं विषय, ये ये बड़ा विषय हो जाएगा और इंटरनेशनल विषय हो जाएगा।
कभी कुवैत और ईफ पे देखा है? भारत चीन पे देखा है?
मैं कहता हूं कि हम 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 विषय पर आ जाते।
इसलिए
नहीं नहीं जी जी जी, मुझे मुझे पता है आप अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हो, आप इस पर बोलना चाहोगे, लेकिन मृत्युंजय तिवारी, ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है और किस लिए हो रहा है? आप भी हिंदू हैं, हिंसक तो कहीं से नहीं है भैया।
देखिए अमीश जी, BJP का कहीं पर निगाह है, कहीं पर निशाना।
और आपकी?
हमारा तो सीधा निशाना है कि देश को संवारना है, देश को सजाना है, देश को बनाना है। ये हिंदू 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 भगवान राम का नाम जपते रहे, अयोध्या का हमने मंदिर बना दिया, हो गया क्या? देखिए, सब चीज का एक सीमा है, उस सीमा को पार करने के बाद फिर धैर्य जो है लोगों का जवाब दिया जाता है।
अरे वो सीमा हैदर भी सीमा पार करके यहीं आ गई है।
नहीं, देखिए, कोई भी सीमा, कोई भी सीमा हिंदू हिंदू इसलिए हिंसक हो ही नहीं सकता, न कोई हिंदुस्तान का व्यक्ति बोल सकता है।
अरे तो महाराज ये राहुल जी को समझाइए,
इसलिए दुनिया में हम तो कह रहे दुनिया में कहा जाता है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये हिंदुओं के बल पर कहा जाता है। अब सुधांशु जी कह रहे थे इनके विद्वता पर कोई सवाल नहीं है, लेकिन विचारधारा पर सवाल खड़े हम करेंगे। सवाल यह है कि आप rahul gandhi जी क्या कह रहे हैं कि अहिंसा से देश चलेगा, ये देश गांधी जी के रास्ते पर चलेगा, ये देश गोडसे के रास्ते पर नहीं चल सकता है। अगर ये कहा जा रहा है कि आप
अगर इतना कहते तो सही था। उन्होंने बोला हिंदू का मतलब अहिंसा हिंसा हिंसा, यही उन्होंने बोला।
देखिए, देखिए राहुल गांधी, हम दावे के, हम दावे के साथ कह सकते हैं श्री rahul gandhi जी ने BJP आरएसएस को लेकर कहा, उनकी नीतियों को लेकर कहा, लेकिन अब
माफ करिए, हिंदू का मतलब हिंसा हिंसा हिंसा। ओके, ये आप लोग एनडीए में, एनडीए के पार्टी के बाद आप लोगों ने ऐसे ही कह दिया, चिराग पासवान ने बयान दे दिया कि गलत बयान है, दूसरी तरफ से शिवसेना ने बयान दे दिया, जेडीयू के कई सांसदों ने बोला कि rahul gandhi ऐसा कैसे बोल सकते हैं, हम सदन में थे जब ये सब कुछ हुआ। वो कह रहे हैं हमारा तो टारगेट BJP और आरएसएस था, हमारा टारगेट हिंदू था ही नहीं। आप गलत मतलब निकाल रहे हैं, जानबूझ के निकाल रहे हैं, एजेंडा आपका है, प्रोपेगेंडा आपका है।
आप एक बात बताइए amish devgan जी कि rahul gandhi के कितने बयानों का किस किस तरह से हम लोग इंटरप्रेशन करें, या जो वो बोलते हैं उतना भर माने, क्या माने उनके बारे में? विपक्ष का नेता यदि कह दे किसी एक खास कम्युनिटी को कि वो जो अपने आप को हिंदू कहता है वो नफरत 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 हिंसा हिंसा, क्या rahul gandhi ने वो कहानी नहीं पढ़ी उस ऋषि मुनि की कि एक ऋषि मुनि एक बिच्छू को बचा रहे थे, बिच्छू डंक मार रहा था लेकिन ऋषि बार बार बचाते। तो हिंदी का स्वभाव तो इतना निर्मल और सरल है, क्या rahul gandhi पूरे जीवन इस देश में इस, इतनी